Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो के अंदर हम लोग रिसर्च मेथोडोलॉजी का एक इंपॉर्टेंट पार्ट देखने वाले हैं, जो है डेटा एनालिसिस और स्टैटिस्टिकल एनालिसिस। हमारा डेटा कलेक्शन होने के बाद में वो डेटा को हम लोग को प्रोसेसिंग करना पड़ता है और डेटा प्रोसेसिंग होने के बाद में वो डेटा का एनालिसिस किया जाता है। सो, यहाँ पे डेटा एनालिसिस के अंदर या स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के अंदर सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के बारे में। Now measures of central tendency का मतलब क्या है, जो भी हमारा फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब जो भी हमने डेटा कलेक्ट किया है उसका एवरेज यहाँ पे फाइंड आउट किया जाता है। और मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के अंदर तीन चीजें आती है, एक होता है मीन, दूसरा होता है Median और तीसरा है Mode. Now mean जो होता है ये एक मैथमेटिकल मेजर है और Median और Mode जो ये पोजिशनल मेजर है। तो आपको अगर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चंस आते हैं तो उसके लिए आप लोगों को ये इंफॉर्मेशन जो हो याद रखनी है। Now mean, Median और Mode के बारे में ऑलरेडी अपने स्कूल में या आपके जूनियर कॉलेज में, डिग्री कॉलेज में पढ़ा हुआ है, तो उसको ही हम लोग यहाँ पे वापस से एक बार रिवाइज करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मीन, Median और Mode इसका Meaning क्या होता है, उसका Formula क्या है और उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को हम लोग पढ़ते हैं। So let us start. सबसे पहले मीन क्या होता है, तो मीन हम सबको पता है कि मीन एवरेज होता है, जो भी हमको डेटा सेट दिया रहता है उसका एवरेज निकालना होता है। तो मीन में सिंपली हम लोग क्या करते हैं कि जो भी हम लोग को डेटा सेट दिया है उसको हम लोग सम अप करते हैं, मतलब उसका टोटल करते हैं और उसको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करते हैं। जैसे कि सपोज वन टू थ्री फोर ये हमको डेटा सेट दिया है, तो वो डेटा सेट को हम लोग पहले टोटल करेंगे one plus two plus three plus four, तो ये होता है टेन। और ये कितने ऑब्जर्वेशन है, तो चार है, तो टेन डिवाइडेड बाय फोर करेंगे तो टू पॉइंट फाइव हमारा यहाँ पे एवरेज निकलेगा, उसको हम लोग यहाँ पे मीन बोलते हैं। तो अगर आपको मीन के ऊपर क्वेश्चन आता है तो आप लोग को सिंपली लिखना है कि मीन जो होता है वो एक एवरेज होता है जहाँ पे सारे ऑब्जर्वेशंस का टोटल किया जाता है और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से उसको डिवाइड किया जाता है। अभी मीन का Formula कैसा है, तो सिंपल अगर इंडिविजुअल सीरीज का हमको डेटा दिया है तो उसके लिए हमारा जो Formula होता है वो ऐसे होता है, sum of all observations divided by number of observations. ये कैसे कैलकुलेशन करना है तो आगे के वीडियो में हम लोग सम सॉल्व करने वाले हैं, उसमें आपको इंडिविजुअल डेटा क्या होता है वो भी पता चलेगा और किस तरीके से Formula यूज करके हम लोग को कैलकुलेशन करना है वो भी पता चलेगा। सो इंडिविजुअल डेटा के लिए हम लोग को ये Formula यूज करना है। अगर हमारा डिस्क्रीट डेटा है जहां पे एक एक्स का कॉलम दिया रहता है और एक फ्रीक्वेंसी का कॉलम दिया रहता है, तो उसके लिए मीन जो कैलकुलेट करते हैं तो उसका ये Formula है। और तीसरा होता है हमारा कंटिन्यूअस डेटा। तो कंटिन्यूअस डेटा में हम लोग को एक रेंज दिया रहता है और दूसरा कॉलम जो होता है उसके अंदर हम लोग को फ्रीक्वेंसी दी रहती है, तो उसके लिए हम लोग को यहाँ पे ये Formula यूज करके उसका मीन कैलकुलेशन करना है। अभी हम लोग देखते हैं कि मीन के एडवांटेजेस क्या है। तो सबसे पहला मीन का एडवांटेज ये है कि ये मीन जो है वो इजीली कैलकुलेट किया जा सकता है और इवन अंडरस्टैंडिंग के लिए भी काफी ज्यादा इजी है।
तो मतलब सिंपली हम लोग को ये Formula यूज करना है या ये Formula को हमको याद रखना है, उसके अंदर वैल्यूज को प्लॉट करके हम लोग इजीली यहाँ पे मीन जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। तो मीन कैलकुलेट करने में भी इजी है और अंडरस्टैंड करने में भी काफी ज्यादा इजी है। दूसरा यहाँ पे एडवांटेज है कि मीन के अंदर हम लोग सारे वैल्यूज को कंसीडर करते हैं, मतलब डेटा के अंदर जितना भी वैल्यू दिया है वो सबको हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, यूज करते हैं। क्योंकि हम लोग जब Median and Mode पढ़ेंगे तो वहां पे आप लोग देखोगे कि हम लोग सारे वैल्यूज को यूज नहीं करते हैं, पर मीन जो होता है उसके अंदर हम लोग सारे के सारे वैल्यूज को यूज करते हैं। तीसरा है कि मीन जो होता है उसका फर्दर अल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के लिए काफी ज्यादा यूज किया जाता है और इसके लिए ये एक बहुत ही पॉपुलर स्टैटिस्टिकल एनालिसिस है। अभी फर्दर अल्जेब्रिक ट्रीटमेंट का मतलब क्या होता है, जब हम लोग नेक्स्ट वाला टॉपिक पढ़ने वाले हैं मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन, उसके अंदर आप लोग देखोगे मीन का यूज जो है काफी बार होता है। मतलब जब हम लोग को मीन डेविएशन कैलकुलेट करना होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट करना होता है, तो वहां पे हम लोग को मीन का यूज होता है। तो मीन जो है वो हम लोग को बहुत सारे अल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के अंदर यूज करना पड़ता है। तो ये काफी ज्यादा पॉपुलर एक स्टैटिस्टिकल एनालिसिस है। फिर बाद में है मीन जो है वो सैम्पलिंग फ्लक्चुएशन से बहुत ही कम अफेक्ट होता है, मतलब हमारे सैंपल अगर बढ़ते हैं या कम होते हैं तो उसका मीन के ऊपर इतना ज्यादा इंपैक्ट होता नहीं है। और लास्ट वाला एडवांटेज है कि डिफरेंट जो डिस्ट्रीब्यूशंस होते हैं, मतलब अलग-अलग जो डेटा सेट होते हैं उनका मीन जो होता है वो कंपैरिजन करने के लिए काफी ज्यादा यूजफुल होता है। अभी मीन कंपैरिजन करना मतलब क्या होता है, तो आगे हम लोग हाइपोथेसिस टेस्टिंग का टॉपिक पढ़ने वाले हैं, उसके बारे में आपको थोड़ा सा यहाँ पे बताता हूँ। हाइपोथेसिस टेस्टिंग के अंदर हम लोग टी टेस्ट, अनोवा टेस्ट ये यूज करते हैं। बेसिकली ये जो टी टेस्ट है वहां पे क्या करते हैं कि दो ग्रुप्स का मीन फाइंड आउट किया जाता है और वो मीन को कंपेयर किया जाता है और देखा जाता है कि दो ग्रुप का जो मीन है उसमें कोई रिलेशन है क्या। जैसे कि सपोज हम लोग मेल के इन्वेस्टमेंट के बारे में डेटा कलेक्ट कर रहे हैं कि मेल कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं और फीमेल के इन्वेस्टमेंट के बारे में डेटा कलेक्ट करेंगे, मतलब फीमेल्स कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये दोनों का डेटा हम लोग कलेक्ट करने के बाद में उसका मीन फाइंड आउट करेंगे और उनके मीन में कोई रिलेशन है क्या, मतलब मेल और फीमेल के इन्वेस्टमेंट में कोई रिलेशन है क्या, वो हम लोग यहाँ पे मीन का कंपैरिजन करके फाइंड आउट करेंगे। तो ये जो टी टेस्ट है उसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, दो डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब दो ग्रुप्स का मीन जो है वो कंपेयर करेंगे। सेम तरीके से अनोवा के अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, दो से ज्यादा ग्रुप ले सकते हैं, जैसे मेल, फीमेल और थर्ड जेंडर। तो उनका जो इन्वेस्टमेंट का पैटर्न है वो फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे तीनों का डेटा कलेक्ट करेंगे, तीनों का मीन कैलकुलेट करेंगे और तीनों के मीन को कंपेयर करके देखेंगे कि तीनों के मीन में कोई रिलेशन है क्या। तो इस तरीके से अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशन के लिए या अलग-अलग ग्रुप या डेटा के लिए यहाँ पे मीन जो होता है वो कंपैरिजन पर्पस के लिए यूजफुल होता है। फिर बाद में मीन के डिसएडवांटेज क्या है, तो मीन जो होता है वो एक्सट्रीम वैल्यू से इन्फ्लुएंस होता है। मतलब क्या कि अगर सपोज हम लोग वन टू थ्री फोर इस डेटा का अगर मीन कैलकुलेट करेंगे तो वो आता है 2.5, पर इसके अंदर अगर एक्सट्रीम कोई वैल्यू आती है जैसे 1, 2, 3, 4 और 70, तो यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा, उसका मीन जो है कंप्लीटली चेंज हो जाएगा, उसमें बहुत ही ड्रास्टिक चेंज आ जाएगा। सो, कोई भी अगर डेटा सेट के अंदर एक्सट्रीम वैल्यू आती है तो मीन जो होता है उससे काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड होता है, बिकॉज मीन में हम लोग क्या कर रहे हैं, एवरेज निकाल रहे हैं। तो एक्सट्रीम वैल्यू जब वो डेटा सेट में आती है तो उसके वजह से हमारा मीन का वैल्यू जो होता है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है। फिर सेकेंड डिसएडवांटेज है कि मीन जो होता है उसको कैलकुलेट करना पड़ता है, सिर्फ देख के हम लोग यहाँ पे मीन जो है फाइंड आउट नहीं कर सकते हैं। जैसे Median या Mode जो होता है वो हम लोग सिर्फ देख के भी फाइंड आउट कर सकते हैं, लेकिन मीन जो होता है उसके अंदर एवरेज निकालना होता है तो वहां पे कैलकुलेशन करना पड़ता है। तीसरा डिसएडवांटेज है कि मीन जो है वो क्वालिटेटिव डेटा के लिए यूज नहीं किया जा सकता है। जैसे हम लोग को किसी पर्सन का इंटेलिजेंस फाइंड आउट करना है कि वो कितना इंटेलिजेंट है या उसकी ऑनेस्टी फाइंड आउट करनी है, तो उसके लिए हम लोग मीन नहीं यूज कर सकते हैं। तो मीन जो है वो सिर्फ क्वांटिटेटिव डेटा के लिए यूज किया जा सकता है, नंबर्स के लिए यूज किया जा सकता है, क्वालिटेटिव डेटा के लिए मीन यूज होता नहीं है। फिर बाद में फोर डिसएडवांटेज ये है कि हमारे ओपन एंडेड क्लास इंटरवल्स है तो उस केस में मीन यूज नहीं हो सकता है। जैसे कि less than five and ten, ten to twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty, fifty and above. तो यहाँ पे क्या है, लेस देन 10 जो है और 50 एंड अबव जो है वो वैल्यू हमको पता नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग मीन कैलकुलेट नहीं कर सकते। मीन के लिए हम लोग को ओपन एंडेड डेटा नहीं होना चाहिए, हम लोग को यहाँ पे प्रॉपर डेटा होना चाहिए, सारे जो नंबर्स है वहां पे अवेलेबल होने चाहिए, तब जाके हम लोग यहाँ पे मीन कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट डिसएडवांटेज जो है वो इसके रिलेटेड ही है कि अगर सपोज कोई भी वैल्यू अगर मिसिंग होती है तो हम लोग मीन कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। मीन कैलकुलेशन करने के लिए डेटा सेट के अंदर सारे वैल्यूज प्रेजेंट होना जरूरी है। और लास्ट में है कि मीन का जो आंसर आता है वो डेटा सेट के अंदर प्रेजेंट नहीं होता। जैसे हम लोग आगे सम्स के अंदर देखेंगे Median और Mode जो होता है उसका जो आंसर आता है वो डेटा सेट के अंदर अवेलेबल होता है, लेकिन मीन का जो आंसर आता है वो डेटा सेट के अंदर अवेलेबल होता नहीं है। सो मीन जो होता है वो कभी-कभी डेटा के आउटसाइड का भी हो सकता है। तो इस तरीके से ये मीन के बारे में हम लोग ने Meaning, Formula, एडवांटेज और Disadvtgs देखे। अभी हम लोग Median के बारे में देखते हैं। सबसे पहले Median क्या होता है। तो Median हमारा जो भी डेटा सेट है या जो भी हमारा डिस्ट्रीब्यूशन है उसका एक मिडल वैल्यू है, जिसके वजह से वो डेटा सेट जो होता है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है। एक पार्ट जहां पे वो मिडल वैल्यू से कम के वैल्यूज होते हैं और दूसरा पार्ट जहां पे मिडल वैल्यू से हायर के वैल्यूज होते हैं। तो जो भी हमको डेटा सेट दिया है जैसे 1 2 3 4 5, तो ये 5 का डेटा सेट हमको दिया है, तो यहाँ पे मिडल वैल्यू कितना है, 3।
सो थ्री ये हमारा Median हो जाएगा और थ्री के अंडर जो भी वैल्यूज है वन और टू वो Median से क्या है, लोअर है, और फोर और फाइव जो है वो Median से हायर वैल्यूज है। तो इस तरीके से Median जो होता है वो डिस्ट्रीब्यूशन का या डेटा सेट का एक मिडल वैल्यू होता है जो हमारे डेटा सेट को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, जहां पे हाफ वैल्यू जो होती है वो Median के अबव होती है और हाफ वैल्यू जो होती है Median के बिलो होती है। अभी Median का Formula हम लोग देखते हैं। तो Median के अंदर जो इंडिविजुअल डेटा होता है तो उसके अंदर कैलकुलेशन करने के लिए दो फॉर्मूलाज होते हैं। अगर सपोज हमारा जो डेटा सेट है वो ऑड है, मतलब थ्री, फाइव, सेवन, नाइन, इलेवन ऐसे फिगर्स है हमारे डेटा सेट के अंदर, तो उसमें हम लोग ये वाला Formula यूज कर सकते हैं n plus one divided by two. और अगर सपोज इवन फिगर से, मतलब टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, ट्वेल्व ऐसा अगर डेटा सेट है तो उसके लिए हम लोग को ये Formula यूज करना है जो है n by two plus n by two plus one divided by two. तो ये Formula जो होता है वो इंडिविजुअल सीरीज के डेटा सेट के लिए यूज होता है। उसके बाद में अगर डिस्क्रीट सीरीज का डेटा सेट होगा तो उसका Formula है n plus one divided by two. और अगर हमारा कंटिन्यूअस सीरीज का डेटा है तो उसका Formula ऐसे होता है L one plus M minus C divided by F plus L two minus L one. तो ये किस तरीके से कैलकुलेशन करना है अगेन हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखने वाले हैं, तो वहां पे आपको ये और अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि इंडिविजुअल डेटा के लिए, डिस्क्रीट डेटा के लिए और कंटिन्यूअस डेटा के लिए कैसे Formula अप्लाई करना है, Median कैलकुलेट करना है। अभी हम लोग देखते हैं कि Median के एडवांटेजेस क्या है। तो सबसे पहला एडवांटेज ये है कि Median जो होता है वो कैलकुलेट करने के लिए काफी इजी होता है, स्पेशली जब अनग्रुप डेटा होता है। तो अनग्रुप डेटा मतलब क्या, जो इंडिविजुअल सीरीज होती है तो उसके लिए हम लोग इजीली देख के भी Median जो है कैलकुलेट कर सकते हैं। दूसरा, अगर डेटा सेट में कोई भी एक्सट्रीम वैल्यू आती है तो उसका Median के ऊपर कोई भी परिणाम नहीं होता है, because Median के अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, मिडल वैल्यू ले रहे हैं। तो यहाँ पे अगर कोई भी बड़ी वैल्यू डेटा सेट में आती है तो उसका Median के वैल्यू के ऊपर कोई भी इन्फ्लुएंस होता नहीं है। जैसे हमने मीन में देखा था कि मीन के अंदर हम लोग एवरेज निकालते हैं, तो मीन में अगर कोई एक्सट्रीम वैल्यू आती है तो उसका मीन के वैल्यू के ऊपर इन्फ्लुएंस होता है, लेकिन Median जो होता है वो एक मिडल वैल्यू होता है, तो डेटा सेट के अंदर कोई भी एक्सट्रीम वैल्यू या कोई भी बड़ी वैल्यू आती है तो उसका Median के वैल्यू के ऊपर कोई भी इन्फ्लुएंस होता नहीं है। तीसरा एडवांटेज है कि Median जो है वो नॉन न्यूमेरिकल डेटा के लिए यूज किया जा सकता है, मतलब जो क्वालिटेटिव डेटा होता है उसके लिए हम लोग यहाँ पे Median यूज कर सकते हैं। हम लोग ने देखा था कि जो मीन होता है वो नॉन न्यूमेरिकल या क्वालिटेटिव डेटा के लिए नहीं यूज किया जा सकता है, वो सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल डेटा के लिए यूज किया जा सकता है, लेकिन Median जो है वो नॉन न्यूमेरिकल या क्वालिटेटिव डेटा के लिए भी यूज किया जा सकता है। और लास्ट में है Median जो होता है ये एक रियल वैल्यू बताता है हम लोग को, और ये एक बेटर रिप्रेजेंटेटिव होता है जो भी हमारे पास डेटा सेट है उसके वैल्यूज का, क्योंकि Median का जो वैल्यू होता है वो डेटा सेट के अंदर प्रेजेंट होता है।
Mean के जैसा नहीं है। Mean में क्या है कि जो भी आंसर आता है वो शायद डेटा सेट में अवेलेबल नहीं भी हो सकता है, लेकिन Median का जो आंसर आता है वो डेटा सेट के अंदर अवेलेबल होता है। सो, इसके लिए Median जो है उसको रियल वैल्यू बोला जाता है, वो जो भी डेटा सेट है उसका बेटर रिप्रेजेंटेटिव वैल्यू है ऐसा उसको कहा जाता है। अभी Median के डिसएडवांटेज क्या है, तो Median के अंदर हम लोग सारे वैल्यूज को यूज नहीं करते, हम लोग सिर्फ यहाँ पे मिडल वैल्यू को यूज करते हैं। तो Median जो है वो डेटा सेट के सारे वैल्यूज को यूज नहीं करता है। और दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि Median जो है उसको किसी भी फर्दर एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता नहीं है। फर्दर एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के लिए Mean का ज्यादा यूज होता है। नाउ अभी हम लोग third measure of central tendency देखेंगे जिसका नाम है Mode. Now Mode जो होता है उसका Meaning क्या है, तो Mode एक फ्रीक्वेंट वैल्यू होती है जो डेटा सेट के अंदर अवेलेबल होता है, मतलब ऐसी वैल्यू जो डेटा सेट के अंदर बार बार आ रही है, जैसे कि सपोज 1 2 2 3 3 3 3 4 5, तो ये डेटा सेट जो इसके अंदर 3 जो है वो 4 टाइम रिपीट हो रहा है, it means वो डेटा सेट का Mode क्या होगा, 3। तो जो भी डेटा सेट के अंदर फ्रीक्वेंट वैल्यू होती है, जो वैल्यू रिपीटेडली आती है, उसको Mode बोला जाता है। अभी Mode का Formula क्या होता है, तो अगर सपोज हमारा इंडिविजुअल डेटा है या डिस्क्रीट डेटा है तो वहां पे ऑब्जर्वेशन करके ही हम लोग Mode कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन अगर सपोज हमारा कंटिन्यूअस डेटा है तो उसके लिए यहाँ पे ये Formula यूज किया जाता है, और ये Formula है L one plus F one minus F zero divided by two F one minus F zero minus F two into bracket L two minus L one. तो ये Formula जो है वो कंटिन्यूअस सीरीज का Mode कैलकुलेशन करने के लिए यूज किया जाता है। इसका यूज कैसे होता है, अगेन जब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सम सॉल्व करेंगे तो उसमें आप लोगों को किस तरीके से ये वैल्यूज फाइंड आउट करने हैं और किस तरीके से Mode का कैलकुलेशन करना है वो पता चलेगा। अभी हम लोग देखते हैं what are the advantages of mode. तो Mode जो होता है वो इजीली हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, मतलब सिर्फ ऑब्जर्व करके भी Mode जो होता है वो कैलकुलेट किया जा सकता है। Mode के अंदर भी एक्सट्रीम वैल्यू का कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं होता है, because Mode के अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, जो मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू है, जो रिपीटेड वैल्यू है, उसको ही यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। पूरे डेटा सेट को यहाँ पे कंसिडर नहीं किया जाता है। इसके लिए अगर डेटा सेट के अंदर कोई भी एक्सट्रीम वैल्यू होगी तो उसका Mode के ऊपर कोई भी परिणाम होता नहीं है। एक्सट्रीम वैल्यू का परिणाम जो होता है वो सिर्फ Mean के ऊपर होता है, बाकी Median और Mode के ऊपर एक्सट्रीम वैल्यू का कोई भी परिणाम होता नहीं है। फिर बाद में Mode जो है वो नॉन न्यूमेरिकल डेटा के लिए भी यूज किया जा सकता है, मतलब जो क्वालिटेटिव डेटा होता है उसके लिए हम लोग यूज कर सकते हैं। जैसे कि सपोज हम लोग को किसी का परचेज बिहेवियर फाइंड आउट करना है तो उसके रिलेटेड हमने हमारे क्वेश्चनर के अंदर क्वेश्चन पूछा था और उसके ऑप्शंस दिए थे frequently purchase, Sometimes purchase, rarely purchase और डू नॉट परचेस. तो उसमें से हर एक रिस्पोंडेंट जो है वो एक ऑप्शन सिलेक्ट करेगा, तो हम लोग डेटा को देख के फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन जो है वो रिस्पोंडेंट ने ज्यादा टाइम सिलेक्ट किया है। तो इस तरीके से ये जो नॉन न्यूमेरिकल डेटा है या जो क्वालिटेटिव डेटा है उसके लिए हम लोग Mode का यूज कर सकते हैं। अगेन Median and Mode जो होता है वो नॉन न्यूमेरिकल डेटा के लिए यूज किया जा सकता है, लेकिन मीन जो होता है वो नॉन न्यूमेरिकल डेटा के लिए यूज किया जा सकता नहीं है। और लास्ट वाला एडवांटेज है कि Mode के वजह से हम लोग को पॉपुलर साइज जो है वो स्टडी करने में हेल्प होता है। मतलब कौन सी वैल्यू है जो डेटा सेट के अंदर रिपीट हो रही है, मोस्ट फ्रीक्वेंटली आ रही है, वो हम लोग को Mode के वजह से पता चलता है। अभी हम लोग देखते हैं what are the disadvantages of Mode. तो सबसे पहला डिसएडवांटेज है कि कभी-कभी क्या होता है कि डेटा सेट के अंदर एक से ज्यादा Mode भी हो सकते हैं, मतलब दो ऐसे वैल्यूज हो सकते हैं जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं या जिनकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है, तो Mode जो होता है वो एक से ज्यादा हो सकता है। दूसरा है कि डेटा सेट के अंदर जो भी वैल्यूज है वो सब वैल्यूज को Mode के अंदर यूज नहीं किया जाता है। हम लोग सिर्फ वही वैल्यू को यूज करते हैं जो मोस्ट फ्रीक्वेंट है या जो वैल्यू रिपीट हो रही है। सिर्फ मीन है जहां पे हम लोग क्या करते हैं पूरे डेटा सेट को यूज करते हैं बिकॉज उसका एवरेज हम लोग निकालते हैं, लेकिन Median और Mode जो है इसके अंदर हम लोग पूरे डेटा सेट को यूज नहीं करते हैं। यहाँ पे हम लोग Median के अंदर जो मिडल वैल्यू उसको ही सिर्फ यूज करते हैं और Mode के अंदर हम लोग जो मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू है या रिपीटेड वैल्यू है उसको यूज करते हैं। सो ये एक डिसएडवांटेज है कि पूरे डेटा सेट को ये यूज करता नहीं है। फिर बाद में Mode जो है वो फर्दर एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट के लिए नहीं यूज किया जा सकता है। जैसे मैंने बताया था मीन जो है वो mean deviation, standard deviation calculation के लिए यूज होता है, लेकिन ये Median और Mode है इसका कोई भी फर्दर एल्जेब्रिक ट्रीटमेंट होता नहीं है। और लास्ट वाला डिसएडवांटेज ये है कि अगर सपोज सारे वैल्यूज की फ्रीक्वेंसी अगर सेम है, मतलब कि डेटा सेट के अंदर वन भी दो बार आ रहा है, टू भी दो बार आ रहा है, थ्री भी दो बार आ रहा है, फोर भी दो बार आ रहा है, तो कौन सा मॉडल वैल्यू है, कौन सा वैल्यू हम लोग को यहाँ पे यूज करना चाहिए वो हम लोग को यहाँ पे पता चलता नहीं है। So this was all about measures of central tendency, जिसके अंदर हम लोग ने मीन, Median और Mode इसके Meaning, Formula, Advantages और डिसएडवांटेज के बारे में बताया। और जैसे मैंने आपको बताया कि ये सारे जो फॉर्मूलाज है इसको यूज करके किस तरीके से मीन, Median और Mode के सम सॉल्व करने वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। So this was all about meaning, formula, advantage and disadvantage of mean, median and mode. Thank you students. Please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.